बिहार विश्य विद्याले में गुरुवार को चल रहे करमचारियों का हर्ताल तीसरे दिन भी जाड़ी रहा 15 सुत्री मांगों के समर्थन में करमचारी 28 फरवरे से हर्ताल पर है करमचारियों के हर्ताल पर जाने से विश्य विद्याले का काम बाधित हो गया है विश्य विद्याले में काम के लिए दूरदरास से आने वाले छात्रों को काफी परिशानी का सामना करना पढ़ रहा है बिना काम के ही वापस लोटना पढ़ रहा है बता दे विश्य विद्याले के करमचारी करमचारी संग के बैनर तले धरना पर है करमचारियों का कहना है कि पिछले साल में विश्य विदाले प्रशासन ने उनकी पांच मांगों को सुईकार कर लिया था लेकिन एक साल बीच जाने के बाद भी उनके मांगों को लागू नहीं किया गया इससे करमचारी में विश्यविदाले प्रशासन के खिलाफ आक्रोश है करमचारीों की मांग है कि उनका वेतन मिर्धारन कर नया वेतन मांद दिया जाए साथ ही कई वर्सों से करमचारीों का प्रमोशन नहीं किया जा रहा है जो इसके योगे हैं वैसे करमचाडी को चिनहित कर प्रमोशन दिया जाए आज विश्व विदाले के सभागार में करमचाडी सेंग की आमसभाब बैचक का आयोजन किया गया है इस बैचक ने आंदोलन की आगे की रूप रेखा तियार की जाएगी अगर विश्व विदाले परशासन उनके मांग को लागू नहीं करता है तो उनका हरताल अनिश्चित काल के लिए हो सकता है है उसके बाद भी उन्होंने ट्याल मतोल का रवया अपनाया हुआ है और अभी तक एक भी नोटिफिकेशन करके नहीं लिया है इसी के खिलाब हम सारे करमचाडी आक्रोशित होके एजिटेशन करने आगे अभी आमसभा की बैठे कोई थी लगबग 15 मिनेट पहले उसमें अबही अधिकारियों का अगर वो कार्याले में आते हैं तो कार्याले में घेराव करेंगे अन्य था उनके कौर्टर पे जहां वो सोई हुए हैं वहां जाके उनका जोंका सब्सक्राइब और देनिक वेटन भोगी कर्मियों का सेवा अगले आदेश तक जाड़ी रखने का ह साथ ही हमारे जो मीनिमम पेज इंपलाईज है उनका सेवेंध पेडिविजन हमारे आज पूरे बिहार विश्विद्याले में जितने भी महा विद्याले हैं उनके करमचारी संगतन साथ में हमारा बिहारे बिहार विश्विद्याले करमचारी संग उसके साथ हमारे महासंग के महासचीव हमारे साथ है